हेलो भाई बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? देखिए भाई, जैसा आप सबसे वादा किया गया था, हम आपके लिए लेके आ गए थे हंड्रेड इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट की सीरीज। तो उसमें आज हम सीखेंगे, देखिए भाई chemistry में कौन सा कॉन्सेप्ट हम बताने वाले हैं। उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है। देखिए भाई, neet 2025 का super hundred batch is already live. आपको पता है बहुत कमाल के फीचर्स इस बैच में क्या है। एक तो सौ बच्चों का एक फिक्स्ड बैच होता है, ऊपर से क्या आपको हमसे लाइव पढ़ने का मौका मिलता है, और क्या आपको वीकली मेंटरशिप करते हैं आनंद सर। और ये तो ये तो खैर ये तो लिखने वाली बातें हैं। और अंदर की बात बताऊं, अंदर की बात बताऊं, कमाल की डीपीपीस, कमाल की, कमाल के नोट्स, सब कुछ आपको इंस्टेंटली प्रोवाइड हो जाते हैं। क्वेश्चन सब भर भर के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। और, और डाउट सॉल्विंग, मेजर, मेजर जो चीज़ है वो है डाउट सॉल्विंग। आपको यहाँ पे क्या लिखा है, आपको टाइम क्या लिखा है, दस बजे से सात बजे तक। देखो तो लिखने के लिए होता है, आपको पता है बच्चे ऑलरेडी जो पढ़ रहे हैं वो जानते हैं कि वो कभी भी जब डाउट पूछते हैं, अगर मैं रात को बारह बजे फ्री होता हूँ और मैंने मैसेज देख लिया तो वहाँ पे रिप्लाई कर दिया जाता है, doubt on the spot solve कर दिया जाता है। बिल्कुल ठीक है, वो फ्री होने पर डिपेंड करता है। और भाई और जो कितना प्राइस है, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार से एक रुपया कम, चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे मात्र। सिर्फ इतने से प्राइस में आपको बहुत कमाल के फीचर्स मिल रहे हैं भाई। तो तैयार है आप सब लोग, आज का नया कॉन्सेप्ट चलिए जानते हैं क्या है। तो देखिए टॉपिक का नाम है average atomic mass. क्या है? Average atomic mass. और इस क्वेश्चन से आते हैं टॉपिक, मतलब आते नहीं, आए थे, आए थे, दे वर आस्क्ड बिफोर। क्या average atomic mass से हमारे क्वेश्चन आते थे पहले, तो इसको हम अच्छे से डिटेल में एक बार जान लेते हैं। क्या एवरेज, जैसे कि वर्ड दिख रहा है आपको एवरेज, आपके दिमाग में एक पिक्चर बन रही होगी, शायद दो चीजों का सम लेंगे और डिवाइडेड बाई जितने भी टर्म्स होंगे उसे डिवाइड कर देंगे। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, you are absolutely correct, you are absolutely correct अगर आप ऐसा सोच रहे हैं। देखो क्या होता है, और हम एवरेज, पहली बात, पहली बात एवरेज टर्म आया ही क्यों, आया ही क्यों एटॉमिक मासेस में, एटॉमिक मासेस में एवरेज टर्म आया ही क्यों? इसका एक सिंपल सा रीजन है, वन रीजन ओनली। क्यों आया? जैसे कि हमने कार्बन ट्वेल्व की अगर देखें तो कार्बन ट्वेल्व था तो ट्वेल्व ही रहता, बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। आप एनसीईआरटी अपने उठा के देखो, उसमें एग्जांपल तो कार्बन ट्वेल्व का ही दे रखा है। कार्बन सिर्फ ट्वेल्व नहीं, कार्बन थर्टीन भी होता है। ऑब्वियसली कार्बन ट्वेल्व एक ज्यादा अबंडेंस में है, नाइनटी एट, नाइनटी नाइन परसेंट के आसपास कार्बन ट्वेल्व में मिलता है। कार्बन इनफैक्ट ट्वेल्व क्या थर्टीन क्या फोर्टीन में मिलता है, अभी देखेंगे आप, अभी देखेंगे आप, ठीक है। तो फिर क्या, क्योंकि ये बहुत सारे चंक्स में है, कार्बन ट्वेल्व के चंक्स, ट्वेल्व एक बहुत बड़ा चंक है, फिर थर्टीन में भी है, फोर्टीन में भी है। तो ऑब्वियसली अगर हमें उसका Atomicmass निकालना है, हमें उसका एवरेज तो करना ही पड़ेगा, इसीलिए टर्म आया है average atomic mass. देखिए अभी इसके अगर इसकी डेफिनेशन देखें क्या है कि नेचुरली अकरिंग एलिमेंट्स, ये बोलते हैं कि नेचुरली occurring elements exist as more than one isotope. जो नेचुरली अकरिंग एलिमेंट्स होते हैं ना, वो एक से ज़्यादा आइसोटोपिक फॉर्म में मिलते हैं, जैसे कि कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14, इस तरीके से। ऑक्सीजन के केस में भी ऑक्सीजन 16, 17, 18, बिल्कुल। फिर क्या होता है, in such cases, in such cases what do we do, क्या करें ऐसे केसेस में? In such cases we take atomic mass as an average. Atomic mass को हम एवरेज की तरह हम कंसिडर करेंगे। इसके दो फॉर्मूले होते हैं जनरली, इसके जनरली हम दो फॉर्मूले यूज करते हैं। पहला फॉर्मूला देखते हैं, देखो average atomic mass का पहला फॉर्मूला, average atomic mass का पहला फॉर्मूला होता है कि सपोज मैं कंसिडर कर रहा हूँ कि दो आइसोटोप है। सपोज मैं एक यहाँ पे एग्जांपल ले लेता हूँ, पहले पहले ही एक एग्जांपल देख लेता हूँ, किसका, क्लोरीन का एग्जांपल देख लेते हैं। किसका, क्लोरीन का। क्लोरीन के दो आइसोटोप हमें जनरली देखने को मिलते हैं, क्या, क्लोरीन 35 और 37, 35 और 37। इनका रेशियो जो होता है नेचुरल अबंडेंस वो होता है थ्री इज टू वन। क्या होता है, थ्री इज टू वन का रेशियो के टर्म्स में हमें ये मिलता है कि ये 3 गुना होता है इससे, ठीक है, ये 25% होता है, वो 75% होता है नेचुरली अकरिंग। तो देखो फॉर्मूला जो आता है average atomic mass का वो क्या आता है, it is actually, it is कि atomic mass, atomic mass of first isotope, first isotope, atomic mass first isotope का और इनटू क्या, इनटू रेशियो, रेशियो 1, यानी कि फर्स्ट उसका और उसका रेशियो, रेशियो कितना है उसका 35 इंटू एक्चुअली 3 कर देंगे, ठीक है, प्लस क्या, प्लस, प्लस करेंगे हम atomic mass of second isotope, यानी कि सेकेंड आइसोटोप का atomic mass और उसमें क्या कर देंगे उसका रेशियो, रेशियो इंटू 2, ठीक है, और डिवाइड कर देंगे किससे, डिवाइड कर देंगे टोटल रेशियो से। किससे डिवाइड कर देंगे, टोटल रेशियो से डिवाइड कर देंगे। और मेरे साथ साथ आप, आपके पास अगर कॉपी पेन पेपर है तो मेरे साथ साथ इसे करके देखो, देखो क्या होगा, क्या आएगा इसका आंसर, देखो इसका आंसर क्या आएगा। Atomic mass of first isotope, क्या है फर्स्ट आइसोटोप का atomic mass, ये है 35, कितना है ये, दिस इज 35, और इसका रेशियो कितना है, what is the ratio, ये है 3 के रेशियो में, ये है 3, ठीक है, plus atomic mass of second isotope, second isotope का atomic mass कितना है, ये है 37, 37 और इसका रेशियो है 1 अपॉन क्या, total ratio, total ratio is what, 3, मतलब टोटल रेशियो को मतलब यहाँ पे ये था कि 3 प्लस 1 हम कर देंगे, यानी कि अपॉन 4 कर देंगे। अब आप इस सबको सॉल्व करिए फटाफट, मेरे साथ सॉल्व कर, आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा आपका 35.5 ईयर।
कितना? 35.5 unit will be the correct answer. और देखो इसी यही होता है, यही होता है यहाँ पे भी आपको देखो, यहाँ पे बता दिया ना, यहाँ पे बता दिया क्लोरीन का कितना होता है atomic mass, it is 35.5 unit only. कितना, how much it is, 35.5 unit only, इतना ही होता। अब ये आप हमेशा से याद रखेंगे, हमेशा इसको वैल्यू को याद रखेंगे कि क्लोरीन का कितना होता है, इट इज 35.5 यूनिट। ठीक है, चलिए अगर आपको ये वाला फॉर्मूला क्लियर है तो पॉइंट नहीं दिख रहा है क्या, ये रो पॉइंट, ये रो पॉइंट। अगर आपको ये वाला, ये वाला फॉर्मूला क्लियर है तो मैं आपको अगला फॉर्मूला बताता हूँ। अगला फॉर्मूला क्या है, देखो, देखो वो कहेंगे कि average atomic mass लिख दूँ, average atomic mass किसके बराबर होता है। देखो सपोज, सपोज जो हमें एनसीईआरटी में एग्जांपल दिया ना, आपको एक बार एग्जांपल बताता हूँ क्या दिया। हमें एनसीईआरटी का एग्जांपल ये दिया है कि मेरे पास आइसोटोप दे रखे हैं एक साइड में, खोलो सबके सब, सबके सब खोलो एनसीईआरटी, आइसोटोप्स दे रखे हैं और मेरे पास उसका परसेंटेज अबंडेंस दे रखा है और मेरे पास Atomicmass यूनिट दे रखी है। ठीक है, एक तीन कॉलम मेरे ऐसे बने हैं। तो आइसोटोप मेरे को दे रखा है कि कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14, और उसके परसेंटेज अबंडेंस कुछ इस तरीके से ये है 98.892 दे रखी है, ये देखिए मेरे पास 1.108 और ये देखिए मेरे पास टू इंटू टेन के पावर माइनस टेन, और इनका Atomicmass यूनिट मेरे को दे रखा है, ये 12 है तो ये होगा 12 भी, ये हो जाएगा 13.003 दे रखा है और ये मेरे पास 14.003 दे रखा है, इस तरीके से दे रखा है। ठीक है, ये 12 दे रखा है क्या, हाँ ठीक है, ठीक है, इस तरीके से दे रखा है। तो इस अगर हमें ऐसा डेटा दिया है तो फिर हम average atomic mass कैसे निकालते हैं, बहुत ही simple, it is way too simple, way too simple. देखो इसका जो है इन दोनों को मल्टीप्लाई करते जाओ, बस सबको मल्टीप्लाई करते जाओ। देखो ये 98 है और ये 12 है, तो इनको सबको मल्टीप्लाई करते जाओ, लेकिन, लेकिन द इंपॉर्टेंट पॉइंट बीइंग ये परसेंटेजेस में है, क्योंकि ये परसेंटेजेस में है, लास्ट में बस डिवाइडेड बाय 100 कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। क्या बोल रहे हैं सर आप, क्या बोल रहे हैं, एक बार सर लिख के दिखा दो, सर एक बार लिख के दिखा दूं क्या। देखो क्या होगा, परसेंटेज ऑफ वन आइसोटोप, किसी भी एक आइसोटोप का परसेंटेज लीजिए, इंटू उसका क्या, इंटू उसका Atomicmass कीजिए, प्लस बाकियों का भी ऐसे करेंगे, यानी कि percentage of other isotopes, other isotope और इंटू क्या कर देंगे, इंटू उनका Atomicmass जो हमें गिवन है, इंटू उनका Atomicmass जो हमें गिवन है, और लास्ट में एंड में जाके डिवाइड कर देंगे किससे, 100 से, एंड में जाके उसे 100 से डिवाइड कर देंगे। कितना ईजी है। इस केस में एग्जांपल करके देखेंगे, चलो ठीक है, इसे आप लोग बोलते हैं, इस वाले केस में अपन आपको करके दिखाता है, एब्सोल्युटली खत्म कर देंगे। देखो आज ही average atomic mass कितना आएगा, देखो कितना आएगा, परसेंटेज ऑफ फर्स्ट आइसोटोप, यानी कि इसका परसेंटेज है 98.892, it is, it is what, it is 98.892 into करेंगे 12, ठीक है, और प्लस करेंगे क्या, प्लस करेंगे बाकी दूसरे का कितना है 13.003 और इंटू 1.108, यह आ जाएगा 1.108 इंटू 13.003, थ्री, ठीक है। और इसी तरीके से लास्ट वाला भी ऐड कर देते हैं, यानी कि fourteen point zero zero three, fourteen point zero zero three into two into ten के पावर माइनस टेन, ठीक है। और लास्ट में क्योंकि देखो सारी परसेंटेजेस है, क्योंकि ये सारी परसेंटेज है, लास्ट में डिवाइड हम कर देंगे इससे हंड्रेड से। इस सबको जब आप सॉल्व करेंगे, एनसीईआरटी का ही है, सॉल्व करने की जरूरत नहीं है वैसे, ठीक है। इस सबको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा twelve point zero one one unit के बराबर। तो देखो ये एग्जैक्ट ऑलमोस्ट, मतलब ऑलमोस्ट एग्जैक्टली कितने के बराबर आता है, बारह के बराबर आता है, ट्वेल्व। और क्योंकि ये वैल्यू एग्जैक्ट वैल्यू आती है तो इसीलिए जनरली इसको भी हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड इसीलिए लेते थे। तो ये था आपका क्या, पूरा का पूरा average atomic mass. तो समय आ चुका है, समय आ चुका है क्या एक क्वेश्चन करने का, एक क्वेश्चन करने का। देखिए भाई क्वेश्चन है, an element X has the following isotopic composition. ये आपके पास आइसोटोपिक कॉम्पोजिशन है, बिल्कुल बेसिक सा सवाल है, कुछ इतना था ही नहीं, बस आपको कैलकुलेशन इसमें आपकी अच्छी होनी चाहिए और सवाल आपसे हो जाता। The way of average, the weighted average of atomic mass of naturally occurring element X is closest to. देखो क्या करते हैं आप इसमें, कुछ नहीं, हमें आपको पता है निकालना है कि आपको average atomic mass ही निकालना है। क्या निकालना है आपको, निकालना है average atomic mass निकालना है, इतनी बात तो ठीक है। इसका मतलब कैसे निकालते हैं आप, परसेंटेजेस को उनके नंबर से डिवाइड करते हैं, तो वही करना था बस। देखो आपको क्या करना था, टू हंड्रेड इंटू कितना दे रखा है नाइन्टी, टू हंड्रेड इंटू नाइन्टी करना था, टू हंड्रेड इंटू नाइन्टी प्लस कितना करते हैं आप, one ninety nine into eight point zero, one ninety nine into eight point zero करते हैं, प्लस आप करते हैं कितना, टू जीरो टू इंटू टू, कितना करते हैं टू जीरो टू इंटू टू, और अपॉन कर देते हैं इसको हंड्रेड से, ठीक है। ऐसे करते हैं आप, अपॉन कर देते हैं हंड्रेड से। इस लाइन को थोड़ा, इस, इस रेखा को थोड़ा सीधा कर दिया जाए, ठीक है, अभी भी सीधी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्या आएगा, देखो ये आएगा अट्ठारह हज़ार plus one five nine two plus दो सौ दो इंटू दो कितना हो गया, ये हो गया चार सौ चार, और अपॉन कितना हंड्रेड, तो ये आ जाता मेरा one nine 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 six upon hundred, तो ये आ जाता मेरा one ninety nine point nine six unit. Obviously unit में चल रहा सारे का सारा आंसर। तो देखो आया मेरा आंसर one ninety nine point nine six. अब यहाँ से आपने फिगर आउट कर लिया होगा कि हमारे पास एक ऑप्शन वन नाइन्टी नाइन है और एक क्या है टू हंड्रेड, तो इन दोनों में से कोई ऑप्शन होता तो आप इसमें सिग्निफिकेंट फिगर का रूल लगाते, ये वैल्यू पाँच से ज़्यादा है, ये वैल्यू पाँच से ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली ये अगर हम हटाते तो ये जीरो होता, तो जीरो जीरो यहाँ ट्रांसफर होता रहता, आंसर आता हमारा लगभग दो सौ यूनिट के आसपास। तो option D would have been absolutely correct, ठीक है, डी वुड have.
अगला क्वेश्चन कहता है boron has two stable isotopes, क्या है, टेन बी और इलेवन बी, ठीक है। ऑब्वियसली देखो अब क्या करेंगे, calculate average atomic weight of the boron in the periodic table. यहाँ पे हम अजम्पशन से काम चला सकते हैं, क्यों, इलेवन बी एट्टी परसेंट से ज्यादा है तो ऑब्वियसली आंसर मेरा इलेवन की तरफ होगा, इलेवन नहीं होगा, इलेवन से थोड़ा कम होगा, इलेवन से थोड़ा कम है। देखो ये तो टेन है, ये टेन पॉइंट टू है, ये इलेवन पॉइंट टू है, इलेवन पॉइंट इलेवन से ज्यादा जा ही नहीं सकता, क्यों, इलेवन तो कुछ एटी परसेंट ही है और टेन है हमारा नाइनटीन परसेंट, तो आंसर तो मेरा यहीं से क्लियर होगा, आंसर मेरा कितना आएगा, टेन पॉइंट एट ही आ जाएगा। यहाँ पे हम क्या अजम्पशन अपनी ट्रिक ले सकते थे, एब्सोल्युटली यहाँ पे हम अजम्पशन करा सकते थे, बिना पेन पेपर वाला काम करा जा सकता था। फिर से देखो कैसे करा अजम्पशन, देखो जो टेन है ना, टेन Atomicmass, वो है मेरा ट्वेंटी परसेंट के आसपास, नाइनटीन परसेंट और ट्वेंटी परसेंट है, एक, एक वन बाई फिफ्थ पार्ट, और इलेवन है मेरा कितना, एटी परसेंट है। इसका मतलब मेरा आंसर टेन और इलेवन के बीच में रहना है, लेकिन किसकी साइड ज्यादा रहना है, अगर दोनों फिफ्टी फिफ्टी होते तो आंसर होता है मेरा टेन पॉइंट फाइव, लेकिन क्या है ये एटी है तो इसका मतलब टेन पॉइंट फाइव से भी ज्यादा आएगा आंसर, इलेवन से कम आएगा, तो टेन पॉइंट फाइव और इलेवन के बीच में एक ही वैल्यू कौन सी है, वो है टेन पॉइंट एट। तो इस तरीके से इसका आंसर आ जाता। अगर आपको ऐसा नहीं करना है, अगर आपको ऐसा नहीं करना है, वैसे ऐसे ही करना चाहिए, बट अगर आपको ऐसा नहीं करना है तब आप क्या करते हैं, आप बोलते कि eighty one into eleven plus ten into nineteen upon कितना, अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो ये आता आपका कितना, वन जीरो एट। मैंने नहीं कैलकुलेट, मैंने तो ये कैलकुलेट भी नहीं किया, मैंने तो आंसर टपा दिया यहाँ से और देख लिया इतना ही आ रहा होगा, कितना, one zero eight zero upon hundred. Oh my god क्या कैलकुलेशन है। तो टेन पॉइंट एट यूनिट आ जाएगा मेरा answer, ten point eight unit will be the correct answer, ठीक है। फिर से लिख लेते हैं टेन पॉइंट एट जीरो यूनिट, ठीक है। तो हो गया option number A is absolutely correct.